जब भी मार्केट में एक नया एनएफओ आता है, मतलब न्यू फंड ऑफरिंग आती है, तो मन में डाउट होता है कि यार ये कितना आगे जाएगा, क्या इसकी पेरेंट कंपनी अच्छी है। लेकिन अगर कोई नया म्यूचुअल फंड आया है मार्केट में और उसकी कंपनी अगर मैक्स लाइफ हो तो भाई कैसा लगता है? अगर Max Life insurance उसकी पेरेंट कंपनी हो, डेफिनेटली चांस ज्यादा लगता है, क्योंकि वो एनएफओ के बारे में बात किया जाए, वो एनएफओ हमारा है निफ्टी स्मॉल कैप 250 क्वालिटी 50। अब ये बेंचमार्क अगर निफ्टी स्मॉल कैप 250 क्वालिटी 50 है, जिसने लास्ट 10 इयर्स में 22% रिटर्न दिया है, रिकॉर्ड देखोगे तो लास्ट 10 इयर्स 22%, लास्ट 5 इयर्स लगभग 16.5% एंड लास्ट 3 इयर्स में 38% रिटर्न मिला है। मतलब अगर इस पेरेंट कंपनी में आपने 2013 में लगभग 1 लाख रुपीस लगा दिया होता ना, तो आज की डेट में लगभग 7.3 लाख रुपीस होता। ये पेरेंट कंपनी है, उसी का एनएफओ आया हुआ है जो रिटर्न प्लस लाइफ कवर दे रहा है, मतलब 120 गुना ज्यादा जो आप मंथली प्रीमियम करते हो, तो राइट। तो इसके बारे में डिटेल थोड़ा डिस्कशन करेंगे आज, आज की वीडियो में कि भाई ये जो मैक्स इंश्योरेंस का एनएफओ है कितना शानदार है और कितना अच्छा रिजल्ट दिया है। देखो इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा Nifty small cap quality index fund है। अगर निफ्टी की बात करें, एक ऐसा एनएफओ जो हमारा इंडेक्स फंड को रिप्रेजेंट करता है। इंडेक्स फंड मतलब जहां हमें कोई फंड मैनेजर रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर हमारी कंपनी ग्रो हो रही है, डेफिनेटली हमारा पैसा भी ग्रो होगा। मतलब छोटा पैकेट बड़ा धमाका की बात हो रही है। थोड़ा डिटेल में और जाएंगे कि भाई फंड का क्या नाम है। Max Life Nifty small cap quality index fund है। एनएफओ पीरियड ध्यान रखना 11 अगस्त 2023 से 24 अगस्त 2023 है। पॉलिसी बाजार की वेबसाइट से आप आराम से ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक पे डाल दिया है, आराम से आप चेक कर सकते हो और चेक करने के बाद आप आराम से उसमें नोटिफाई कर सकते हो। तो बेंचमार्क इंपॉर्टेंट है, निफ्टी स्मॉल कैप 250 क्वालिटी 50 का इसका बेंचमार्क है। थोड़ा और डिटेल में जाएंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि भाई आपको पता है कि मैक्स लाइफ इंडिया का number 1 private life insurance company है। अब उसके अंतर्गत हमें देखते हैं कि सबसे पहला small cap index fund launch हो रहा है। सबसे पहला स्मॉल कैप इंडेक्स फंड के बारे में बात किया जाए जिसकी एनएवी बहुत कम है, हमें पता होता है। देखो अच्छी बात यह है कि जब भी आप एनएवी के बारे में बात करते हो, एनएवी कम होना चाहिए, लेकिन अगर आप एनएफओ में डिस्कस कर रहे हो, काफी मेरा डिस्कशन होता है लोगों से, आज ही बात हो रही थी कि सर एनएफओ में इन्वेस्ट करें कि ना करें। मैं यही कहता हूं कि देखो यार, अगर आप जानते हो कि इसकी पेरेंट कंपनी स्ट्रांग है, फंडामेंटल स्ट्रांग पेरेंट कंपनी है, आप उस पर इन्वेस्ट कर सकते हो, राइट। जिसका एयूएम लगभग 1.2 लाख करोड़ है लगभग 31 मार्च का डेटा जो कहता है। सॉल्वेंसी रेशियो बहुत अच्छा है, 190% सॉल्वेंसी रेशियो है, लगभग 1.27 टाइम्स मोर देन 150, राइट। डिटेल में थोड़ा और समझेंगे इसके बारे में और क्यों इंडेक्स फंड, इसके पीछे कहानी है कि जब भी हम इक्विटी मार्केट इन्वेस्ट करते हैं, small cap, mid cap, large में कन्वर्ट करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन काफी लोगों की पसंद इंडेक्स फंड इसलिए रहता है क्योंकि इंडेक्स फंड में कोई मैनेजर, कोई फंड मैनेजर नहीं है। यहां आप आराम से जो आप जो भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, एक्सपेंस रेशियो लगभग यहां 0.2% के बराबर होता है, बहुत कम एक्सपेंस रेशियो होता है। यहां कोई मैनेजर, फंड मैनेजर की एक्सपर्टीज नहीं होती, इसीलिए जब भी आपका मार्केट भागता है, निफ्टी 50 कंपनी भागती, टॉप 30 कंपनी भाग रही है, तो डेफिनेटली आपका पैसा भी बढ़ता है। अब इंडेक्स ऑफ this NFO ये क्या है हमारा निफ्टी स्मॉल कैप 250 है, जो लास्ट ईयर लगभग 22% रिजल्ट दे चुका है, मैंने आपको बताया है। लास्ट थ्री इयर्स का डेटा लगभग 38% रहा है। अब अच्छी बात यह है कि भाई आपको यहां रिटर्न प्लस लाइफ मिल रहा है, लाइफ कवर ऑफ 120 टाइम्स, 120 गुना ज्यादा जो आप मंथली लगभग जो भी प्रीमियम लेते हो ना, लगभग उसका देखो रिटर्न तो आपको मिल ही रहा है, रिटर्न मैंने आपको दिखा दिया, लेकिन साथ ही साथ आपको रिस्क कवर, रिस्क कवर मिल रहा है, इसको बोलते हैं life cover 120 times of your monthly premium, जो भी आपका मंथली प्रीमियम है उसमें कर सकते हो। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि अगर आप इसको और डिटेल में देखना चाहते हो तो मैंने बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, चेकआउट कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि कितना किफायती आपके लिए है। अच्छी बात यह है कि पहला पहला देखो, पहला फायदा यह रहेगा कि भाई रिटर्न प्लस लाइफ के आपको कवर मिल रहा है। दूसरा, जो लोग टैक्स बचाना चाहते हैं अंडर 18(6 कैटेगरी में वो बचा सकते हैं। अच्छी बात यह है कि मैच्योरिटी पे यहां टैक्स फ्री आपको मिलता है। एनुअल लगभग अगर एनुअल प्रीमियम अप टू लगभग अगर 2.5 लाख रहता है तो आपको आराम से मैच्योरिटी टैक्स फ्री मिलता है। मिनिमम 2000 से यहां इन्वेस्टमेंट आप आराम से कर सकते हो। सारी चीजें हैं एंड बाकी कुछ भी आपको और इंफॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन मैंने पॉलिसी बाजार का डिस्क्रिप्शन मैंने डाल दिया है लिंक, आप आराम से चेकआउट कर सकते हो और इस एनएफओ का फायदा उठा सकते हो। बाकी ध्यान रखना कि जो एनओफी का हमारा टाइमलाइन है वो टाइमलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, सो that आपको पता रहे कि टाइमलाइन कब है। टाइमलाइन इसका लगभग आपको मान के चलो कि टाइमलाइन इसका सो, इस एनएफओ का जो टाइमलाइन है, टाइमलाइन आपको इंपॉर्टेंट रखना पड़ेगा। 11 अगस्त 2023 से स्टार्ट है, 24 अगस्त 2023 तक इसका एनएफओ का स्टार्ट टाइम है। ध्यान रखना, benchmark Nifty small cap 250 quality index fund है। अगर निफ्टी की स्मॉल कैप कंपनियां हैं बहुत तेजी से रिटर्न देती है, हमें सब पता है, इसीलिए आप चाहो तो इस पे इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी कुछ भी डिटेल हो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, आप वहां चेकआउट कर सकते हो। एंड बाकी चैनल पे नया सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।